टेंजेंट के ही कंसेप्ट को अगर आप थोड़ा इंट्रोड्यूस करें ना तो आप दो कर्व्स के बीच का एंगल भी निकाल सकते हैं। ये बात हमने कोऑर्डिनेट में की थी और वैसे ही तरीके से अब हम सारी बातें कैलकुलस के पर्सपेक्टिव से करते चले जा रहे हैं। मैं जो कहना चाह रहा हूँ बस महज इतनी सी बात है कि अगर दो कर्व्स का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है और उस पॉइंट पर अगर मैं टेंजेंट्स ड्रॉ कर लूँ और उनके बीच का एंगल निकाल लूँ तो उन कर्व्स के बीच का एंगल भी तो निकाला जा सकता है। बात करेंगे आज इसी बारे में जो आपकी IIT-JEE mains और JEE advance की प्रिपरेशन का हिस्सा है। इस प्रिपरेशन को एक स्ट्रक्चर्ड मैनर में हमने करना शुरू किया था कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के साथ और अब हम कैलकुलस पर आ पहुँचे। We are almost midway in calculus. इसके बाद हम आएंगे अपने vectors in three dimensional geometry, then algebra और आखिर में ट्रिग्नोमेट्री। इस प्रिपरेशन में हम कंसेप्ट करते हैं, उन्हें एग्जाम्पल से कंसोलिडेट करते हैं, असाइनमेंट क्वेश्चन से आपकी प्रैक्टिस करवाते हैं और JEE advanced के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के साथ चैप्टर को कंक्लूड करते हैं। और सबसे खास, सबसे ज़रूरी बात, हम एक 100% free of cost quality online education platform हैं किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। क्या कंसेप्ट है, क्या समझा जाता है, कैसे चीज़ें निकाली जाती हैं, बस एक सिंपल सा ओवरव्यू मैं पहले दे देता हूँ, फिर हम आगे बढ़ेंगे चीज़ों के साथ। मान लो आपके पास ये एक कर्व है और आपके पास ये एक कर्व है, है ना। अब मुझसे कोई कहता है इन दोनों कर्व्स के बीच का एंगल क्या है। अब इन दोनों कर्व्स के बीच के एंगल का मतलब ये होता है कि पहली बात तो ये दोनों जो कर्व्स हैं ये दोनों कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करते हैं क्या? बिल्कुल करते हैं सर। ये वो पॉइंट है जहाँ पर दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं। सबसे पहले अगेन अगर मैं स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर आपको समझाने की कोशिश करूं तो मैं दोनों कर्व्स को सॉल्व करके उन दोनों का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो निकालने की कोशिश करूंगा। Let's call it P for a while. तो इस पॉइंट को हम क्या कह लेते हैं, इस पॉइंट को हम मान लेते हैं, कहते हैं P। अगला जो स्टेप होगा वो ये कि इस पॉइंट P पर मैं इस कर्व की इस कर्व की टेंजेंट ड्रॉ कर लूंगा, जो कि बहुत मुश्किल काम I hope नहीं है। और इसी तरीके से इस पॉइंट P पर अपने इस कर्व की भी टेंजेंट में ड्रॉ कर लूंगा, जो कि अगेन बहुत मुश्किल I hope full काम नहीं है। तो इस तरीके से मैंने दोनों कर्व्स की क्या ड्रॉ कर ली है, टेंजेंट्स। कोई परेशानी? हमने क्या किया, P point निकाला, जैसे आप कुछ भी कह लें, alpha comma beta, h comma k, a comma b, x naught y naught, जो भी आप कहना चाहें। जैसे मैं कह लेता हूँ alpha comma beta. So what is this alpha comma beta? This is the point of intersection of f of x and g of x. Now, once I have figured out alpha comma beta, मैं क्या करूँगा, मैं f, f of x को डिफरेंशिएट करूँगा। जब मैं f of x को डिफरेंशिएट करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा भाई, मुझे अपना डेरिवेटिव मिल जाएगा। उसमें मैं क्या पास कर दूंगा, उसमें मैं ये अल्फा कॉमा बीटा पास कर दूंगा। जैसे ही हम ये अल्फा कॉमा बीटा पास करेंगे हमें क्या मिल जाएगा, जैसे ही आप अल्फा कॉमा बीटा पास कर देंगे आपको इस कर्व की टेंजेंट की स्लोप मिल जाएगी इस पॉइंट P पर। तो आपको क्या मिल जाएगी, इस कर्व की टेंजेंट की स्लोप, है ना। कर्व कौन सा, एफ ऑफ एक्स की स्लोप, है ना। तो आपको एफ ऑफ एक्स वाले कर्व की स्लोप मिल जाएगी, जिसे मैं कह लेता हूँ m1।
एफ ऑफ एक्स वाले कर्व के इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जो f of g of x का है उस पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की स्लोप मिल जाएगी। इसी तरीके से क्या मैं थोड़ा और दिमाग लगाऊँ, थोड़ी और मेहनत करूँ तो जी ऑफ एक्स को भी डिफ्रेंशिएट कर सकता हूँ। तो मैं अगली स्टेप में क्या करूँगा, मैं जी ऑफ एक्स को डिफ्रेंशिएट कर दूंगा। उससे क्या होगा सर, जो डिफ्रेंशिएशन हम करेंगे उस डेरिवेटिव में मैं क्या करूँगा भाई, मैं उसमें आपके वही पॉइंट अल्फा कॉमा बीटा फिर से पास कर दूंगा। अभी एफ ऑफ एक्स के डेरिवेटिव में गए थे, अब जी ऑफ एक्स के डेरिवेटिव में कर दिए। उससे क्या होगा, उससे मुझे जी ऑफ एक्स की जो टेंजेंट है, जो जी ऑफ एक्स की जो टेंजेंट है उसकी स्लोप मिल जाएगी, जिसे मैं क्या कह लेता हूँ एम टू। आप सुन रहे हो मैं जो कहना चाह रहा हूँ, मैं बस आपसे कहना चाह रहा हूँ मुझे दो स्ट्रेट लाइंस की स्लोप्स पता है। गौर से सुनिएगा, अगर मुझे किन्हीं दो स्ट्रेट लाइंस की स्लोप पता है तो उनके बीच एक्यूट एंगल का फॉर्मूला है क्या हमारे पास? I think है सर, आपने अगर कोऑर्डिनेट ठीक से पढ़ी है तो आपको याद होगा क्या पढ़ा है भाई, tan theta is m one minus m two upon one plus m one m two. I hope आप भूले नहीं हैं। यही बात मैं यहाँ पर कहने की कोशिश कर रहा हूँ। सिंपल सा ट्रिगो और कोऑर्डिनेट का मिक्सचर ये फॉर्मूला है, अगर आपको याद है तो। मॉड ऑफ कोर्स आप लगाते हैं क्योंकि आप एक्यूट एंगल वाला फॉर्मूला देते हैं, तो अगर आपने निकाल लिया है तो आप थीटा को क्या कहेंगे, आप थीटा को कहेंगे टेन इनवर्स, है ना, मॉड ओवर कितना, m one minus m two upon one plus m one m two. तो ये जो ओवरऑल आपका फॉर्मूला बना है, ये फॉर्मूला है the angle between two curves का। अब एंगल बिटवीन टू कर्व्स क्यों सर, ये तो दो लाइंस के बीच का एंगल है, बिल्कुल, लेकिन एंगल बिटवीन टू कर्व्स का कंसेप्ट यही कहता है कि जहां पर वो इंटरसेक्ट करते हैं उस पॉइंट पर दोनों कर्व्स के आप टेंजेंट ड्रॉ करिए और उन टेंजेंट्स के बीच में जो भी एंगल आ रहा है, ऑफ कोर्स एक्यूट एंगल की हम बात कर रहे हैं, वो एंगल आपका एंगल बिटवीन टू कर्व्स देता है। पूरी प्रोसेस, पूरी कहानी क्लियर है क्या? अभी तो खैर हमने इस बात को मैथमेटिकली समझा है, क्या इस बात को स्ट्रक्चर्ड मैनर में आप किसी एग्जाम्पल से भी बताएंगे? बिल्कुल करेंगे भाई, यही तो प्रोसेस है, यही तो तरीका है। अगर बात करें यहाँ पर तो हमने क्या पढ़ा, अगर आपके पास एक कर्व है एफ ऑफ एक्स, मतलब एफ वन एक्स एक है एफ टू एक्स, तो दोनों कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करते होंगे, जिसे मान लिया x one comma y one, जो हमने अल्फा बीटा माना था। एफ वन एक्स को डिफ्रेंशिएट किया तो मुझे उस पर ड्रॉ की गई पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की स्लोप मिल जाएगी। एफ टू एक्स को डिफ्रेंशिएट किया, उसमें भी वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पास किया तो वहाँ पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की स्लोप मिल जाएगी। अगर दोनों की टेंजेंट की स्लोप मेरे पास है तो दोनों लाइंस के बीच का या दोनों कर्व्स के बीच का जो एंगल है that is given by this expression, this formula which we all know very clearly for sure. Thus, to find the angle between two curves, first we solve the curves for their point of intersection. हम point of intersection निकालते हैं, फिर हम क्या करते हैं, angle between curves at that point is also same as the angle between normals to the curve at that point. I hope आप रियलाइज कर पा रहे हो, ये बिल्कुल जाहिर सी बात है, अगर आप उन पॉइंट्स पर नॉर्मल भी ड्रॉ करें तो उनके बीच में भी वही एंगल होगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, I hope आप देख पा रहे हो इनमें फर्क क्या है। आप सोचो ना, सिंपल सा कॉमन सेंस पर बेस्ड बात।
ये आपकी टेंजेंट है तो इस पर एक नॉर्मल होगा, ये आपकी टेंजेंट है इस पर एक नॉर्मल होगा। तो अगर इन दोनों लाइंस पर जो परपेंडिकुलर लाइंस हैं, जो एंगल इन दोनों के बीच में है वही एंगल इन दोनों लाइंस पर परपेंडिकुलर लाइंस के बीच में भी तो होगा। आप सुन रहे हो, मैं इसको ऐसे समझाने की कोशिश करता हूँ, बड़ा कॉमन सेंस वाली बात है, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। एक ये लाइन है जो कि एक टेंजेंट है और लेट्स से एक ये लाइन है जो कि एक टेंजेंट है। आप सुन रहे हो क्या? अब सुनना, मैंने क्या किया, ये लाइन है जिसे मैं कह लेता हूँ L1 और ये एक लाइन है जिसे मैं कह लेता हूँ L2। मैंने कोशिश की L1 पर एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करने की। अब खुद सोचो, जो ये L1 L2 के बीच एंगल है, अब मैंने अगर L1 पर एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ की है तो वो कैसी होगी, ज़रा नोटिस करिएगा। L1 पर जब आप परपेंडिकुलर लाइन बनाएंगे तो ध्यान से देखो, मैं इसको ऐसे बना लेता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। लगभग वो कुछ ही इस तरीके से निकलेगी। आप देख पा रहे हो कि ये मैंने L1 पर लाइन बनाई और वो मैं यहीं बना ले रहा हूँ, उसका भी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, ताकि आप कंफ्यूज्ड ना रहें। इसी तरीके से जो हम L2 पर लाइन परपेंडिकुलर बना रहे हैं, ये आपकी लाइन L2 है, I hope you all can see this very clearly. तो अगर मैंने कोई लाइन L2 पर परपेंडिकुलर बनाई है तो वो लाइन आई होप कुछ इस तरीके से मुझे दिखाई देगी, जिसे मैं थोड़ा यहाँ शिफ्ट कर ले रहा हूँ। सो आर यू रियलाइजिंग ये लाइन कौन सी थी? ये लाइन जो है आपकी, ये जो लाइन है ये आपकी परपेंडिकुलर है किस पर? L2 पर। और ये जो लाइन है आपकी ये परपेंडिकुलर है आपकी किसकी? L1 पर। And I hope I need not prove this point कि जो एंगल इन दोनों लाइंस के बीच में है वही एंगल यहाँ पर इन दोनों लाइंस के बीच में है। मतलब किन्हीं दो लाइंस के बीच में एंगल उन पर ड्रॉ किए गए परपेंडिकुलर्स के बीच के एंगल के इक्वल होता है। आप बहुत बेसिक सी ज्योमेट्री से इसे प्रूव कर देंगे, कहीं नहीं जाने की जरूरत है। आई थिंक आप ये आइडिया लगा पा रहे हो कि क्या ये बात है। मतलब अगर टेंजेंट्स के बीच आप एंगल निकालोगे या नॉर्मल्स के बीच निकालोगे, एक ही बात है। ये काफ़ी क्रूशियल स्टेटमेंट है। कहीं वो कुछ डेटा नॉर्मल से रिलेटेड दे तो घबराना मत, उसे कैसे सोचा जाता है वो ये बात यहाँ पर कहने की कोशिश की है। कोई परेशानी यहाँ तक? यहाँ से अगर मैं आगे बढ़ूँ तो यही बात आपको समझाने की कोशिश की जिससे हमने अपना लेक्चर शुरू किया था। एक और ज़रूरी बात सुन लीजिए, if curves intersect at more than one point, अगर कर्व्स एक से ज़्यादा पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करते हैं, then we may need to find the angle between curves at each point of intersection. क्या ये बात आप समझ पा रहे हो? The points of intersection of two curves can be obtained by eliminating one of the variables and solving the resulting equation by some set methods or sometimes by hit and trial method. आपको कई बार हिट एंड ट्रायल भी ट्राई करना पड़ेगा, क्योंकि बस जैसे करते आए हैं वैसे ही करने से बात बन रही होती तो बात नहीं बनेगी। अब आपको हिट एंड ट्रायल पर जाना पड़ेगा। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझाना चाह रहा हूँ, जैसे कि मुझे यहाँ पर एक कर्व दिया, ये कैसा है ना, और एक और कर्व कोई दे रहा है जो कि कुछ इस तरीके से जा रहा है, जो कि कुछ इस तरीके से ऐसे निकल कर जा रहा है, है ना। अब ये कितनी जगह इंटरसेक्ट कर रहे हैं? सर ये दो जगह इंटरसेक्ट कर रहे हैं। कौन कौन सी दो जगह अगर मैं देखूं तो राधा तीन जगह, एक ये पॉइंट, एक ये पॉइंट और एक ये पॉइंट। अब आप कभी भी ये मत कहिएगा कि किसी भी एक जगह निकाल देते हैं और वही इन दोनों कर्व्स के बीच का एंगल होगा। वो इन कर्व्स के बीच का एंगल है पर वो उस स्पेसिफिक पॉइंट पर है, आपको हर एक पॉइंट पर निकालना पड़ेगा। मतलब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आपके सारे आएंगे, फिर आप उन पर ड्रॉ की गई टेंजेंट्स की स्लोप निकालेंगे हर पॉइंट पर और उनके बीच इंडिविजुअल अपने एंगल्स निकालेंगे और फिर आप तीनों एंगल बताएंगे। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? और जब आप दो कर्व्स को सॉल्व करेंगे तो एक तो वही तरीका कि एक्स और वाई में से एक को एलिमिनेट करके फिर वाई को फिगर आउट कर ले, फिर एक्स में रिप्लेस कर दे, जो अपनी सब्सटीट्यूशन या एलिमिनेशन टेक्निक होती है। पर वो हर बार काम करे ऐसा ज़रूरी नहीं, क्योंकि कर्व्स बहुत सुलझे हुए थोड़ी रहेंगे, सिंपल से कर्व बहुत घुमाएंगे आपको, और जब वो घुमा फिरा कर चीज़ें निकाल कर आएंगे तो हम थोड़ा हिट एंड ट्रायल भी ट्राई करेंगे, कुछ थोड़ा ऊपर नीचे चीज़ें करके देखेंगे, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ेगा। बस यही बात आपको समझाने की कोशिश की जा रही है। सारी बातें छोड़िए, आप ये बताइए कि इस क्वेश्चन को देखकर आपका क्या ओपिनियन है। सर क्या बनेगा, क्या सोचना होगा, क्या करना होगा, ज़रा उस पर बात करते हैं। मुझे बोला जा रहा है कि आपके जो कर्व हैं कौन कौन से, एक तो है एक्स स्क्वायर माइनस वन इसका मॉड, और एक है एक्स स्क्वायर माइनस थ्री इसका मॉड। सर सारी बातें छोड़ो, पहले तो मुझे बताओ कि इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो देखो, अगर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना चाहा किस किस का, एक तो आपका क्या है एक्स स्क्वायर माइनस वन का मॉड, और दूसरा क्या है आपका एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का मॉड। सही लिख रहा हूँ क्या? बिल्कुल सही। अब आप एक छोटा सा पॉइंट, छोटा सा ऑब्जर्वेशन बताओ कि यहाँ पर समस्या क्या है। सर समस्या महज इतनी सी है कि आप ऐसा नहीं कह सकते, आप ऐसा नहीं कह सकते कि बस बात यहीं पर रुक जाएगी कि आप तो बस you know mod हटा दो और चीज़ें कंपेयर कर लो। मैं दो सिनेरियो जनरेट करूंगा कि जब मॉड हटेंगे, क्योंकि मॉड के अंदर की वैल्यू कुछ भी हो सकती है ना। आप ऐसा समझो, आपसे मैं कहूँ कि मॉड एक्स जो है आपका मॉड वाई के इक्वल है, तो एक्स और वाई में क्या रिलेशन है, कुछ भी हो सकता है। ये दोनों तरफ मॉड लगा दिया मतलब पॉजिटिव बना दिया। अब इधर एक्स भी पॉजिटिव नेगेटिव हो सकता है, वाई भी पॉजिटिव नेगेटिव हो सकता है, मुझे नहीं पता कि कौन क्या है। तो मैं तो ये कहूँगा जब मैं मॉड हटाऊंगा तो इस तरफ अगर आपको नहीं लगाना है तो इसको रख लो क्या एक्स स्क्वायर माइनस वन, लेकिन फिर इस तरफ आप लगा लो plus minus x square minus three. बस यहाँ पर इस, इस केस में गड़बड़ ये हो जा रही है कि अगर आप प्लस साइन लेकर आगे बढ़े, अगर आप पॉजिटिव साइन लेकर आगे बढ़े तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल और आपका माइनस वन माइनस थ्री के इक्वल आ जाएगा, जो कि मैथमेटिकली गलत है। तो इसलिए मैं प्लस साइन हटा रहा हूँ, वरना आप प्लस साइन और माइनस साइन दोनों कंसिडर करेंगे। अगर मैंने माइनस साइन कंसिडर किया तो क्या बन रहा है sir, x square minus one is equal to minus x square plus three. Okay with that. One वहां भेजा, एक्स स्क्वायर इधर लाए तो ये हो जाता है two x square which is कितना, which is three plus one कितना, फोर। एक्स स्क्वायर कितना आता है भाई, एक्स स्क्वायर आता है टू, तो एक्स खबरदार आप अंडर रूट टू कहें, एक्स जो होगा वो होगा प्लस माइनस रूट टू। कोई दिक्कत? मुझे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिला, एक्स की वैल्यू कितनी, plus minus under root two पर आपके दोनों कर्व्स इंटरसेक्ट करते हैं। अगर ये मिल रहा है तो मैं वाई की वैल्यू भी निकाल लेता हूँ, चाहे तो आप यहाँ रख लीजिए, चाहे आप यहाँ रख लीजिए, सेम आंसर आएगा। देखो जरा, अंडर रूट टू पास किया तो टू माइनस वन वन, Two minus three minus one, mod one ही आना है। तो जब अंडर रूट टू आप रखते हैं प्लस माइनस कुछ भी, आपका वाई कोऑर्डिनेट कितना आता है वन। तो x coordinate plus minus under root two है और वाई कोऑर्डिनेट कितना है, दोनों ही केस में वन। मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि जो आपका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ रहा है वो कितना आ रहा है, under root two comma one, और एक पॉइंट क्या आ रहा है minus under root two comma one. तो ये दोनों कर्व्स इन दो पॉइंट्स पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब अगर ये कर्व्स इन दो पॉइंट्स पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो क्या कहना पड़ रहा है सर आपका? मेरा यह कहना पड़ रहा है कि पहले तो दोनों को डिफाइन करते हैं। बताओ under root two comma one पर ये कर्व क्या है, देखो अंडर रूट टू पास किया तो अंडर रूट टू का square two, two minus one one positive है, तो क्या मैं इसे सीधे सीधे y is equals to x square minus one की तरह ट्रीट कर सकता हूँ? और इसी तरीके से इस कर्व को क्या करेंगे, देखो ध्यान से, अंडर रूट टू अगर पास किया तो अंडर रूट टू का square two, two minus three minus one, ये नेगेटिवली ओपन होगा, मतलब इसको मैं नेगेटिवली ओपन करूंगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री माइनस एक्स स्क्वायर, क्योंकि नेगेटिव है वो अंडर रूट टू पर। आई होप आप ये मॉड हटाना जानते हो, जब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं जिस वैल्यू के अराउंड करना है वहाँ पर उसका बिहेवियर और पैटर्न चेक करके आप ऐसा लिखते हो। Same phenomena will happen here as well. अगर आप minus under root two comma one पर भी देखें तो यहाँ पर भी वही बात होनी है, तो यहाँ पर ये डेफिनेशन क्या जाएगी, वही बात आनी है ना, कुछ नहीं बदलेगा। लेकिन ये वाला ऑफकोर्स आपका क्या हो जाएगा, थ्री माइनस एक्स स्क्वायर। अब मैं क्या करूँगा, अब एक छोटा सा काम, अगर इसे डिफ्रेंशिएट किया, देखो ध्यान से, ये आपका पहला कर्व है, दूसरा कर्व है, इसे डिफ्रेंशिएट किया तो वाई डैश कितना आ रहा है, वाई डैश आपका आ रहा है टू एक्स। जब इसे डिफ्रेंशिएट किया तो ये वाई डैश कितना आ रहा है, minus two x. I hope आप सुन रहे हैं। यहाँ पर भी वही बात आनी है, कुछ नहीं बदलेगा। मैं डबल से बस इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपको सिस्टमेटिकली चीज़ें बस पता हो और समझ आए। इसका वाई डैश कितना आएगा, माइनस टू एक्स। अब दूसरी ज़रूरी बात, मैं वाई डैश कहाँ निकालने में इंटरेस्टेड हूँ, मेरा इंक्लिनेशन सिर्फ इस तरफ है सर कि वाई डैश आपका निकले under root two comma one पर। तो जब ये वाई डैश आप under root two comma one पर निकालेंगे, है ना, जैसे मैं कह लेता हूँ एम वन, तो वो कितना आ जाएगा, ध्यान से सुनना, अंडर रूट टू रखा तो कितना, टू रूट टू, है ना, और यहाँ अंडर रूट टू रखा तो कितना आ जाएगा भाई, वो आपका minus two root two. Similarly same exact चीज़ें यहाँ होगी अगर आप मेरा ओपिनियन मान पाए तो। क्यों? क्योंकि देखो आप माइनस अंडर रूट टू रखें तो माइनस टू रूट टू और ये प्लस टू रूट टू, तो टेक्निकली जो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन यहाँ आएगा वही यहाँ आ जाएगा, क्योंकि यहाँ भी स्लोप आपकी एग्जैक्ट वही है, बस इंटरचेंज हो रही है, तो स्लोप्स है तो वही। आप समझ में आ पा रहे हो क्या? तो मुझे यहाँ पर एंगल निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ जो एंगल होगा इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर वो यही होगा, क्योंकि चीज़ें बिल्कुल सिमेट्रिकल है। अगर आप मेरा पॉइंट या you know observation समझ पा रहे हो, बिल्कुल सिमेट्रिकल है, पैराबोला है, फिर मॉड लगा है, कर्व कैसा बनेगा, आई होप आपको आइडिया लग रहा है। इसका अगर कर्व मैं बना के दिखाने की कोशिश करूँ ना तो आप याद करो कैसे बन रहे होंगे, आप दिमाग लगाओ। Sir x square minus one है ना, सोचो एक्स स्क्वायर ऐसे बनता है, माइनस वन किया तो थोड़ा नीचे चला जाएगा, लेकिन उसमें आपने क्या लगा दिया मॉड, तो जो हिस्सा एक्स एक्सिस के नीचे है वो रेफ्लिकेट हो जाएगा ऊपर, तो वो कर्व कैसा बनेगा, कुछ ऐसा। आई होप आपको बात समझ आ रही। सिमिलरली आपका एक्स स्क्वायर माइनस थ्री भी बन जाएगा, जब दोनों इंटरसेक्ट करेंगे तो बिल्कुल सिमेट्रिकली बनेंगी चीज़ें और एंगल बिल्कुल सॉर्टेड सा रहेगा। क्या आप मेरी बात समझ पाए? चलो वापस आते हैं इस बात पर, अगर आप याद कर पाएँ चीज़ें तो क्या बन रहा है, है ना। मैंने बिल्कुल एग्जैक्ट वैसा नहीं बनाया जैसा बनना था, वो जो ये आपका है ना ये वाला एक्सिस, ये जो एक्सिस है ये यहाँ नहीं आएगा, ये यहाँ आएगा, है ना, वो चीज़ें सिमेट्रिकल होंगी।
आपका जो वाई एक्सिस है वो बीच में से आएगा। मैंने थोड़ा सा वो ध्यान नहीं रखा, पर आई होप आप मेरी बात समझ पा रहे हो। चलो यहाँ से छोड़ो, सेम इस पॉइंट पर आते हैं। एम वन और एम टू अगर मेरे पास हैं तो टेन थीटा कितना होगा सर? टेन थीटा जो आपका होगा वो होगा mod over m one minus m two. तो अगर इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट किया तो two root two minus minus two root two कितना sir? That will be four times under root two divided by कितना? Divided by one minus sorry one plus one plus कितना, लेकिन ऑफकोर्स यहाँ नेगेटिव साइन है तो माइनस आ जाएगा। देखो two into two four, root two into root two two, तो फोर इंटू टू कितना? एट, तो ये हो जाएगा वन माइनस एट। कोई परेशानी इस बात से? आई होप यहाँ से हम देख पा रहे हैं कि नेगेटिव साइन हट जाना है क्योंकि वो आपका मॉड लगा हुआ है। तो अगर यहाँ से मैं थीटा आपको देने की कोशिश करूँ तो थीटा जो होगा वो होगा टेन इनवर्स, गौर से सुनिएगा, four root two upon seven. कोई परेशानी इस बात से? तो ये हो जाएगा four root two upon seven. So this here जो लिखा हुआ है आपका क्या, tan inverse four root two upon seven is the angle between these two curves. कहाँ पर? इनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर ही निकाला जाता है और इस तरीके से सोचा जाता है। दूसरा वाला भी यही आता है, I hope you are agreeing with that. अगर आप इससे भी निकालते क्योंकि सब कुछ वैसा ही था तो इस तरीके से आप इसका आंसर निकालेंगे। Are you all agreeing? जो भी हम करना चाह रहे हैं, जो हम सोच रहे हैं, इसमें तो कोई परेशानी नहीं है। यहाँ से अगर मैं आगे बढ़ूँ तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। I hope you are comfortable कि स्टेप बाय स्टेप क्या प्रोसेस है और क्वेश्चंस को कैसे सोचना है। जैसे ये एक और अच्छा ट्रिकी और मज़ेदार क्वेश्चन है। आपको क्या करना है, एंगल निकालना है इस कर्व के और इस कर्व के बीच में। फिर वही बात, आपका एफ ऑफ एक्स क्या है सर? एफ ऑफ एक्स लिखा है two to the power x into log x at base e, ये लिखा हुआ है क्या? बिल्कुल। और जी ऑफ एक्स क्या लिखा हुआ है? जी ऑफ एक्स, मैं पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना चाह रहा हूँ, अगर आप मेरी बात समझ पा रहे हो तो। जी ऑफ एक्स लिखा है x to the power two x minus one. I hope यही लिखा हुआ है, फिर से देख लेते हैं। Two to the power x log x और x to the power two x minus one है ना, लॉग एक्स का बेस ई है। बढ़िया। अब इन दोनों का अगर मैं पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ढूंढने चला तो सर कैसे निकालेंगे? मुझे ज़्यादा कोई अच्छा तरीका, सिंपल सा तरीका नज़र नहीं आ रहा है अगर मैं देख पाऊँ तो। क्यों सर? क्योंकि देखो ना, बहुत बहुत ट्रिकी बन जा रहा है। आप नोटिस करो <clears throat> क्योंकि अगर सिर्फ लॉग एक्स होता तो मैं कर लेता, वो पावर में भी और यहाँ भी है। आप सोच के देखो आप क्या करोगे, आप क्या निकालोगे, मेरे दिमाग में तो कोई तरीका नहीं आ रहा है। अच्छा एक और बात, थोड़ा दिमाग लगाते हैं सर। सोचो अगर यहाँ x की वैल्यू जीरो ट्राई करूँ तो कर सकता हूँ क्या सर? लॉग कहेगा मैं हमेशा जीरो या जीरो से बड़ी ही वैल्यू एक्सेप्ट करूँगा। मुझे आइडिया मिल रहा है कि x जो है वो हमेशा जीरो से बड़ा है, इसको देखकर जीरो से बड़ी कुछ वैल्यूज ट्राई की जाए तो देखो अगर मैं वैल्यू ट्राई कर लेता हूँ, कुछ कुछ हिट एंड ट्रायल पर मैं बात कर रहा हूँ ना, मैं कुछ हिट एंड ट्रायल के थ्रू ही इसे कोशिश कर रहा हूँ क्रैक करने की, क्योंकि यहाँ मुश्किल है। ऑफकोर्स इतने ट्रिकी क्वेश्चंस नहीं आएंगे, पर ऑफकोर्स कई बार आपको हिट एंड ट्रायल करना पड़ेगा, वरना बात नहीं बनेगी। तो देखो यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो x की वैल्यू अगर मैंने वन ट्राई की, क्यों ट्राई की वो समझना।
वन रखते ही लॉग वन जीरो, ये two, two into zero zero, one रखते ही वन की power two, one, one minus one zero. तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि x की वैल्यू वन तो वर्क कर गई। अब x की वैल्यू टू देखो, आप समझने की कोशिश करो, एक बेसिक सा कॉमन सेंस। यहाँ पर जैसे जैसे आप वैल्यू बढ़ाओगे, जैसे जैसे वैल्यू बढ़ाओगे, x की वैल्यू अगर टू रखी तो ये टू आएगा और इसकी और बड़ी पावर, तो ये काफ़ी बड़ा एक एक्सप्रेशन बनता जाएगा। बजाय इसके जब ये लॉग टू है तो एक डिसेंट सी कोई वैल्यू है और ये टू की पावर टू है। मतलब मैं कहना चाह रहा हूँ यहाँ पर जो पावर आएगी वही बेस आएगा, तो ये काफ़ी बड़ी वैल्यू बनती चली जाएगी बजाय इसके। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं x की वैल्यू थ्री ट्राई करता हूँ तो ये थ्री की पावर सिक्स हो जाएगा और यहाँ पे बस टू की पावर थ्री होगा, और इन दोनों बातों में फर्क है। थ्री की power six is comparatively huge value. तो मैं बस आपसे कहना चाह रहा हूँ इनके ग्राफ्स, इनके कर्व्स को तो मैं क्रैक या ट्रैक नहीं कर पाया, पर मैं ये पता कर पाया कि x की वैल्यू वन वो एक छोटा सा स्कोप था पॉइंट जहाँ पे इक्वल हुए, क्योंकि उसके बाद तो ये बढ़ते चले जा रहे हैं और काफ़ी फ़र्क है, ये बहुत बड़ा है और ये कंपैरेटिवली इससे छोटा है। दूसरी बात, x की नेगेटिव वैल्यू हम रखने से रहे क्योंकि log x था तो बात खत्म, मुझे एक ही वैल्यू मिल रही है वन। थोड़ा कॉमन सेंस, थोड़ा ऑब्जर्वेशन, ज़्यादा नहीं सोचा है ना। और अगर हिट एंड ट्रायल किया तो x की वैल्यू मुझे वन मिली, वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। अब x की वैल्यू वन आप चाहे यहाँ रख दीजिए चाहे यहाँ रख दीजिए, आपको जी ऑफ एक्स मिल जाएगा। तो x की वैल्यू क्या मिल रही है वन, और अगर y की वैल्यू ढूंढी जाए, आई होप आप दिख रहा है जीरो और यहाँ भी जीरो, तो ये कितना बन रहा है वन कॉमा जीरो आपका वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है जहाँ पर आपको एंगल निकालना है। अब अगला काम क्या है सर, डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो एफ डैश एक्स में निकालने चला, एफ डैश एक्स के लिए मैं क्या करूँगा, प्रोडक्ट रूल अप्लाई कर दूंगा, two to the power x into log x. I hope आप भूले नहीं हो। अब two to the power x as it is, log x का डिफ्रेंशिएशन कितना one by x plus log x as it is, two to the power x का डिफ्रेंशिएशन कितना, आई होप आपको पता है e to the power x का डिफ्रेंशिएशन होता है a to the power x into log a, तो टू टू the power x का डिफ्रेंशिएशन होगा two to the power x into log two, और ऑफकोर्स उसमें आप क्या मल्टीप्लाई करेंगे लॉग एक्स, क्योंकि वो फंक्शन एज इट इज आप लिखेंगे। क्या ये बात आपको समझ आई? ये आपका क्या आ रहा है एफ डैश एक्स, लेकिन एफ डैश एक्स मुझे कहाँ चाहिए, मुझे चाहिए वन कॉमा ज़ीरो पर, है ना। तो एफ डैश एक्स मुझे कहाँ चाहिए वन कॉमा ज़ीरो पर, यानी मुझे निकालना है एफ डैश वन। अगर ये मैंने निकालना चाहा तो वन रखा तो टू अपॉन वन कितना, आई होप आपको दिख रहा है टू प्लस टू, है ना, ये कितना है लॉग टू और ये भी है लॉग टू, तो कितना हो जाएगा लॉग टू का स्क्वायर। क्या आपको ये बात समझ आ रही है, कोई परेशानी तो नहीं है? मैं फिर से लिख देता हूँ, ये टू बाई वन यानी कितना टू प्लस ये भी टू, ये log two into log two यानी लॉग टू का क्या स्क्वायर। कोई परेशानी इस बात से? तो इस तरीके से आपको दिखेगा जैसा आपको ठीक लगे। तो ये मुझे एक वैल्यू मिली। एनी प्रॉब्लम सो फार? आप चाहे तो इसे सिंप्लीफाई कर लें, कोई नहीं, कोई विशेष बात आपको नहीं मिलेगी। यहाँ से अगर मैं आगे बढ़ता हूँ तो अगला पार्ट क्या मिलता है, सो जी डैश वन भी निकाल लेते हैं। पहले मैं निकालता हूँ क्या, g dash x. I hope आपको एफ डैश वन कैसे निकला समझ आया। अब मैं जी डैश एक्स निकाल रहा हूँ तो x to the power two x. अब यहाँ पर ना थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है, देखो मैं कैसे समझता हूँ इसे, ध्यान से देखना। क्या मैं थोड़ी देर के लिए सारी बातें छोड़ x की पावर टू एक्स को ऐसा मान सकता हूँ, जैसे मान लो मैं लिख लेता हूँ क्या y, मान लो, सुनना ध्यान से, है ना, क्वेश्चन कुछ और है, मैं तो बस इसे सॉल्व कर रहा हूँ। तो मैंने दोनों तरफ अगर लॉग लिया तो कितना हो जाएगा टू एक्स इंटू कितना log x is equal to कितना लॉग वाई। कुछ याद आ रहा है आपको? अगर चेन रूल लगाकर प्रोडक्ट रूल के थ्रू मैंने डिफ्रेंशिएशन किया तो देखो क्या मिलेगा, two x as it is, log x का डिफ्रेंशिएशन वन बाय एक्स, तो two x by x plus log x as it is और टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना टू, लॉग वाई का डिफ्रेंशिएशन कितना वन बाय वाई और वाई का डिफ्रेंशिएशन कितना d y by d x या वाई डैश, जो भी आप कहना चाहें। मैं बस आपसे कहना चाह रहा हूँ, अगर आप वाई को इधर ले आए जो कि कितना था two to the power two x, तो कितना हो जाएगा एक्स से एक्स कैंसिल, तो हो जाएगा two plus two log x. मैं टू अभी कॉमन नहीं ले रहा हूँ, ऐसे ही लिख दे रहा हूँ, two plus two log x और ये कितना दिख रहा है x to the power two x. कोई परेशानी? Is equal to of course कितना आ रहा है, इज इक्वल टू ये आ रहा है आपका वाई डैश। कोई दिक्कत, कोई इशू? आई होप आप, आप कंफर्टेबली सोच पा रहे हो कि चीज़ें कैसे हुई हैं या चीज़ें हमने कैसे की हैं। अगर ये बात आपको समझ आई है कि वाई डैश कैसे आ रहा है, तो क्या जी डैश एक्स निकाल सकता हूँ? क्योंकि x की पावर टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन मैंने क्रैक कर लिया है सर, वो कितना है सर? वो है आपका x to the power two x, वो है आपका x to the power two x times कितना two plus two log I think कितना x या two, I think it was log x, बढ़िया है ना। And of course at base e, base आपका ई है ना। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये तो आपका आ रहा है जी डैश एक्स, मैं किस में इंटरेस्टेड हूँ सर? मैं जी डैश वन में इंटरेस्टेड हूँ, तो जी डैश वन भी निकाल लेते हैं, यहीं पर निकाल लेते हैं। तो जी डैश वन कितना आ रहा है ज़रा नोटिस करिएगा, वन की power two will be one, need not write it. Log one कितना, log one zero, I hope you are okay with that. अच्छा मैंने कुछ गड़बड़ तो नहीं की, कुछ तो मुझे फीलिंग आ रही है कि मैं कुछ तो बेवकूफ़ी कर बैठा हूँ, रियली सॉरी फॉर that, मैं एक बेवकूफ़ी कर बैठा हूँ, ध्यान से सुनना प्लीज़, ध्यान से सुनना। एफ डैश वन जब आपने निकाला, बस मुझे अभी रियलाइज़ हुआ है ना, आप में से कई सारे स्टूडेंट्स ने बात देख ली होगी, ये तो बन जा रहा है टू, ये बन जा रहा है टू, ये भी लॉग टू है, लेकिन लॉग वन जीरो, तो इसके कारण ये पूरा part zero, so here f dash one जो होगा वो आपका महज टू होगा। क्या आप ये बात समझ पा रहे हो? अच्छा यहाँ से अगर मैं आगे बढ़ा तो नेक्स्ट पार्ट क्या रहा है ये नोटिस करो, यहाँ पर भी आप जी डैश वन निकालें तो क्या वन टू वन जीरो और टू, तो जी डैश वन भी कितना आया टू। क्या मुझे कुछ कहने की ज़रूरत है या आप मुझे आंसर बता रहे हैं कि दोनों की स्लोप सर सेम आ रही है? अगर दोनों की स्लोप सेम आ रही है मतलब क्या, मतलब ये दोनों कर्व्स इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करें या ना करें मुझे नहीं पता, पर वो जिस तरीके से इंटरसेक्ट कर रहे हैं ना उनकी टेंजेंट्स पैरेलल बन रही हैं। आप सोच के देखो ना उनकी टेंजेंट्स पैरेलल कैसे बनेगी। आप थोड़ा पॉइंट समझो, वन कॉमा जीरो पर इसकी जो टेंजेंट बन रही है उसकी स्लोप टू है और वन कॉमा जीरो पर इसकी जो टेंजेंट बन रही है उसकी भी स्लोप टू है। तो शैल आई से वो टेंजेंट्स दो अलग अलग नहीं है, वो सेम लाइन है। ऐसे समझो जो भी ये कर रहे होंगे, मैं बस ऐसे ही बना दे रहा हूँ ना, जो भी ये कर रहे होंगे वो कुछ इस तरीके से रहे होंगे कि वन कॉमा टू पर, वन कॉमा टू पर उनकी एक कॉमन टेंजेंट बनी होगी, वन कॉमा टू पर उनकी कैसी टेंजेंट बनी होगी? एक कॉमन टेंजेंट। ऐसा क्यों कहना चाह रहा हूँ? क्योंकि इसकी स्लोप कितनी है, उसकी स्लोप है टू, और वो किस पॉइंट पर बना रहे हो? वन कॉमा टू पर। तो इसकी भी वही स्लोप है, इसकी भी वही स्लोप है, यानी वो सेम कॉमन टेंजेंट है। यानी कि ये दोनों इंटरसेक्ट करने के बजाय क्या कर रहे हैं, बस टच कर रहे हैं। तो अगर मुझसे कोई पूछे ये कर्व्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं या टच, तो मैं कहूँगा सिर्फ टच कर रहे हैं। मुझे नहीं पता आगे या पीछे की कहानी क्या है, पर वन कॉमा टू पर तो हम श्योर ये टच कर रहे हैं। क्या ये बात आप समझ पा रहे हो कि कैसे और क्यों हो रहा है? क्योंकि वो कॉमन टेंजेंट आ रही है, और अगर दो कर्व्स की एक कॉमन टेंजेंट आ रही है मतलब उस पॉइंट पर वो दोनों एक दूसरे को टच कर रहे हैं। क्या आपको ये बात समझ आई? पूरा क्वेश्चन पूरी क्लैरिटी के साथ I hope अब डाइजेस्ट हो रहा है कि दो कर्व्स के बीच का एंगल हमें कैसे सोचना है और उस पर हमें कैसे बात करनी है। यहाँ तक अगर चीज़ें समझ आई हैं तो बस मैं कहना चाह रहा हूँ, I hope आप कंफर्टेबली सोच पा रहे हो कि हमें क्या करना होगा इस तरह के क्वेश्चंस में। मैं बस इतनी सी बात समझाना चाह रहा हूँ कि ये अगर चीज़ें क्लियर हो चली हैं तो नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे orthogonality of two curves. Coordinate में ये बात की थी, कैलकुलस के पर्सपेक्टिव से समझेंगे कि दो कर्व्स कब एक दूसरे पर परपेंडिकुलर होते हैं। अगर इस लेक्चर को ठीक से देखा है तो आपको खुद आइडिया लग चुका होगा कि दो कर्व्स के परपेंडिकुलर होने की कंडीशन क्या होगी। थोड़ा दिमाग लगाइएगा, आप खुद वर्कआउट कर लेंगे। एक और ज़रूरी और विशेष बात कि ये तैयारी है आपकी IIT-JEE mains और JEE advanced mathematics की। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हर एक वो ज़रूरी चीज़ है जो आपको चाहिए। Previous video, next video, playlist का link, everything is given in a proper structured manner. अगर आप डिस्क्रिप्शन को ध्यान से देखें तो आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स का लिंक भी वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। हम एक 100% free of cost quality online education platform हैं किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। ये IIT-JEE mains और एडवांस की प्रिपरेशन में हमने कंसेप्ट, एग्जाम्पल्स, असाइनमेंट क्वेश्चंस और PYQs के साथ, जो कि JEE advance के PYQs हैं, हम इसे कवर करते हैं। कोऑर्डिनेट हो चुका है, कैलकुलस चल रहा है, फैक्टर्स इन थ्री डी, अलजेब्रा और ट्रिगो आपका बाकी है। विद that मेरा मानना है अगले लेक्चर में और क्लैरिटी लेंगे। Let's call it a day here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching this video.